हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh की number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज है 23 जून 2019 और यह हमारी एक सौ बयासीवीं क्लास है। 12 इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपोर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों अगर आपको एमपी जीके और करंटअफेयर्स से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। हाल ही में कब अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है 21 जून। हाल ही में 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया है। दोस्तों आपको अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के बारे में बता दें, 27 सितंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र महासभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस दिवस की घोषणा की थी। पहली बार 21 जून 2015 को यह दिवस मनाया गया था। दोस्तों आपको बता दें, इस दिवस पर योग, ध्यान, सामूहिक मंथन, विचार विमर्श, सांस्कृतिक आयोजन किए जाते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं इसकी थीम की, तो 2019 में विश्व योग दिवस की जो थीम है वह है योग फॉर हार्ट। ये थीम आपको जरूर याद रखनी है, तो इतना आपको इस दिवस के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। साल का सबसे बड़ा दिन कब होता है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है 21 जून। 21 जून को हर साल का सबसे बड़ा दिन होता है। दोस्तों आपको बता दें, इस दिन 12 बजे से 12:30 के बीच आप अपनी परछाई भी नहीं देख सकते हैं। दोस्तों आपको कुछ और इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें इस दिन के बारे में। दोस्तों 21 जून को सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर लंबवत पड़ती हैं। इसके चलते उत्तरी गोलार्ध में भारत सहित जितने अन्य देश हैं उनमें बड़े दिन और छोटी रातें होती हैं। दिन बड़ा होने से गर्मी भी दोस्तों बहुत अधिक होती है। दोस्तों अगर बात करें सबसे बड़ी रात की, तो 21 दिसंबर को सबसे बड़ी रात होती है साल की। ये दोस्तों दो इंपोर्टेंट क्वेश्चन हैं, आपको याद रखने हैं। सबसे बड़ा दिन 21 जून को और सबसे बड़ी रात 21 दिसंबर को, तो 21 21 याद रखने हैं और जून दिसंबर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में कहां हजरत बेरी वाले बाबा का मेला लगाया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है सागर जिले में। हाल ही में सागर जिले में हजरत बेरी वाले बाबा का मेला लगाया गया है। दोस्तों इनका यह है बावनवा उर्स है। यह मध्य प्रदेश के सागर में लगाया जाता है। दोस्तों अब बात आई है सागर की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट सागर के बारे में बता दें।
Madhya Pradesh का प्रथम विश्वविद्यालय, जिसे हम डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय के नाम से जानते हैं, यह सागर जिले में ही स्थित है। दोस्तों, इसकी स्थापना 1946 यानी 1946 में की गई थी। Madhya Pradesh फॉरेंसिक लैब की स्थापना भी सागर में ही की गई है। प्रदेश पुलिस एकेडमी भी जो दूसरी एकेडमी है, यह सागर में ही स्थित है। पद्माकर समारोह सागर में ही मनाया जाता है। दोस्तों, स्टेनलेस स्टील कॉम्प्लेक्स भी सागर में ही बनाया गया है। प्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य, जिसे हम नौरादेही अभ्यारण्य के नाम से जानते हैं, यह सागर जिले में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको सागर के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में किस राज्य ने बच्चों के टिकटॉक और पबजी के इस्तेमाल पर रोक लगाई है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है गोवा। हाल ही में गोवा राज्य ने बच्चों की टिकटॉक और पबजी के इस्तेमाल पर रोक लगाई है। दोस्तों, हाल ही में गोवा राज्य ने सभी स्कूलों में एक एडवाइजरी जारी की है। इसमें स्कूल प्रबंधन से बच्चों को टिकटॉक ऐप और पबजी जैसे मोबाइल गेम के इस्तेमाल पर रोक लगाने कहा गया है। दोस्तों, साथ ही पेरेंट्स को भी इसके खिलाफ अवेयरनेस फैलाने कहा गया है। दोस्तों, अब बात आई है गोवा की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट गोवा के बारे में बता दें। दोस्तों, गोवा की कैपिटल यानी राजधानी है पंजिम या पणजी। गोवा की स्थापना 30 मई 1987 में की गई थी, यानी 30 मई 1987। गोवा की गवर्नर हैं मृदुला सिन्हा और चीफ मिनिस्टर हैं प्रमोद सावंत। तो दोस्तों, इतना आपको गोवा के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में किस राज्य ने प्रोजेक्ट चूल्हा लॉन्च किया है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है महाराष्ट्र। हाल ही में महाराष्ट्र राज्य में प्रोजेक्ट चूल्हा लॉन्च किया गया है। दोस्तों, महाराष्ट्र सरकार ने महिलाओं को धुएं से मुक्त रसोई का माहौल प्रदान करने के लिए चूल्हा नामक प्रोजेक्ट लॉन्च किया है। इस योजना का लाभ उन महिलाओं को मिलेगा जो उज्ज्वला योजना के तहत कवर नहीं किया गया है। दोस्तों, आपको बता दें, इस योजना का क्रियान्वयन नक्सल प्रभावित इलाकों और उन जिलों में लागू किया जाएगा जहां पर किसानों ने आत्महत्या की है और वहां पर दर अधिक है आत्महत्या की। दोस्तों, आपको उज्ज्वला योजना के बारे में एक इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें, इस योजना को लॉन्च किया गया था मई 2016 में, तो आपको इतना जरूर याद रखना है। दोस्तों, अब बात आई है महाराष्ट्र की, तो आपको मैप में महाराष्ट्र के बारे में बता दें, मैप में ये जगह महाराष्ट्र को दर्शाती है। महाराष्ट्र की स्थापना 1 मई 1960 में की गई थी। गवर्नर हैं विद्यासागर राव। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं देवेंद्र फडणवीस और महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई। तो दोस्तों, इतना आपको महाराष्ट्र के बारे में याद रखना है। साथ ही याद रखना है, प्रोजेक्ट चूल्हा भी महाराष्ट्र सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में कौन सी विश्वविद्यालय पहले स्थान पर है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है Massachusetts Institute of Technology America. दोस्तों यह विश्वविद्यालय वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में पहले स्थान पर है। दोस्तों अगर वहीं बात करें टॉप थ्री रैंकिंग की तो सेकंड नंबर पर है स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका। दोस्तों ये तीनों यूनिवर्सिटी पहले, दूसरे और तीसरे स्थान पर हैं। दोस्तों अगर बात करें वहीं भारत की तो भारत की जो आईआईटी बॉम्बे है यह एक सौ बावनवें स्थान पर है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं यूनिवर्सिटी अमेरिका और यूनिवर्सिटी इंडिया के बारे में। जो इंडिया की आईआईटी मुंबई जो वेस्ट कॉलेज है यह एक सौ बावनवें स्थान पर है। दोस्तों अगर वहीं बात करें 2019 में तो आईआईटी मुंबई 2019 में एक सौ बासठवें स्थान पर है। 10 अंकों का इस बार इजाफा हुआ है और एक सौ बावन नंबर पर पहुँच गई है आईआईटी मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने रावण वन उपग्रह लॉन्च किया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है श्रीलंका। हाल ही में श्रीलंका ने रावण वन उपग्रह लॉन्च किया है। दोस्तों मात्र दो श्रीलंकाई इंजीनियरों द्वारा निर्मित यह श्रीलंका का प्रथम उपग्रह है और इसे पृथ्वी की कक्षा में स्थापित किया जाएगा। दोस्तों आपको रावण वन उपग्रह के बारे में बता दें, यह उपग्रह 18 फरवरी को जाक्सा जो जापान की अंतरिक्ष एजेंसी है उसे सौंपा गया था। इसके बाद 17 अप्रैल को इसे अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन के लिए अमेरिका भेजा गया था। दोस्तों इस उपग्रह को 400 किलोमीटर की कक्षा में पृथ्वी में स्थापित किया जाएगा। दोस्तों अब बात आई है श्रीलंका की, तो आपको मैप में श्रीलंका के बारे में बता दें। मैप में ये जगह श्रीलंका को दर्शाती है। श्रीलंका की राजधानी है श्री जयवर्धनपुरे कोट्टे और श्रीलंका के राष्ट्रपति हैं मैत्रीपाला सिरिसेना। श्रीलंका के प्रधानमंत्री हैं रानिल विक्रमसिंघे और श्रीलंका की करेंसी है श्रीलंकन रुपया। तो दोस्तों इतना आपको श्रीलंका के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस चप्पल को जीआई टैग दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है कोल्हापुरी चप्पल। हाल ही में कोल्हापुरी चप्पल को जीआई टैग प्रदान किया गया है। दोस्तों आपको बता दें, हाल ही में कोल्हापुरी चप्पल को विशिष्ट भौगोलिक संकेत यानी जीआई टैग या जियोग्राफिकल इंडिकेशन प्रदान किया गया है। यह टैग महाराष्ट्र और कर्नाटक को संयुक्त रूप से दिया गया है। कोल्हापुरी चप्पल का निर्माण चमड़े से किया जाता है और दोस्तों आपको बता दें, इस चप्पल को हाथ के द्वारा निर्मित किया जाता है। इसका मुख्य रूप से इनका निर्माण महाराष्ट्र के कोल्हापुर, सांगली, सोलापुर और सतारा जिले में और कर्नाटक के बेलगाम, धारवाड़ और बालकोट, बीजापुर जिले में किया जाता है और इसे मुख्य कोल्हापुरी चप्पल नाम दिया गया है। दोस्तों अब बात करते हैं जीआई टैग की, ये क्या है इसके बारे में। तो इसका फुल फॉर्म होता है जियोग्राफिकल इंडिकेशन। जीआई टैग पहचान उस वस्तु या उत्पाद को दिया जाता है जो विशेष क्षेत्र में प्रतिनिधित्व करती है, यानी जो एक स्पेशल एरिया में पाई जाती है। और ये कोल्हापुरी चप्पल यहीं सिर्फ कोल्हापुर में पाई जाती है। दोस्तों अब बात आपको बता दें, Madhya Pradesh में भी जीआई टैग दिया गया है। Madhya Pradesh में इंदौर की खिलौने को और कड़कनाथ मुर्गे को जीआई टैग दिया गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बीरसिंहपुर विद्युत केंद्र किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है उमरिया। उमरिया जिले में बीरसिंहपुर विद्युत केंद्र स्थित है। दोस्तों आपको बीरसिंहपुर विद्युत केंद्र के बारे में बता दें, इसका जो प्रारंभ किया गया था वह 1991 यानी 1991 में किया गया था। इसका जो बिजली उत्पादन है उसके बारे में बता दें तो यह 20 मेगावाट की बिजली उत्पादन करता है। दोस्तों अब बात आई है उमरिया की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट उमरिया के बारे में बता दें। शहडोल संभाग का एक जिला है उमरिया। 31 मई उन्नीस यानी 1998 में उमरिया जिले का गठन किया गया था। प्रदेश का सर्वाधिक लाख का उत्पादन उमरिया जिले से ही होता है। कोयले के पर्याप्त भंडारण उपस्थित है उमरिया में। दोस्तों प्रसिद्ध बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, जहां पर बाघों का सर्वाधिक घनत्व है और प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है, यह उमरिया जिले में ही स्थित है। Sanjay Gandhi thermal power plant की स्थापना भी उमरिया जिले में ही की गई है। बांधवगढ़ किला और ज्वालामुखी मंदिर उमरिया जिले में ही स्थित है। दोस्तों जोहिला जो कोयला घाटी क्षेत्र है, यह यहीं पर स्थित है। ताला जो पुरातात्विक स्थल है, यह उमरिया जिले में ही स्थित है। तो दोस्तों इतना आपको उमरिया के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। विजय फर्टिलाइजर उर्वरक कारखाना किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है गुना। गुना जिले में विजय फर्टिलाइजर उर्वरक कारखाना स्थित है। दोस्तों खास बात इस कारखाने की ये है, इसे यूएसए और इटली की सहायता से गुना में स्थापित किया गया है। दोस्तों अब बात आई है गुना की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट गुना के बारे में बता दें। तेजा जी का मेला यहीं गुना में लगता है। भू उपग्रह संचार अन्वेषण केंद्र गुना जिले में ही स्थित है। राजघाट परियोजना गुना जिले में ही स्थित है।
दोस्तों, राघोगढ़ जो आधुनिक रियासत थी वह गुना जिले में ही स्थित है। बजरंगगढ़ जहां पर प्राचीन किला है यह गुना जिले में ही स्थित है। दोस्तों, गुना जिला ग्वालियर संभाग का एक जिला है। मालवा पठार के उत्तर पूर्वी हिस्से में पार्वती और बेतवा नदी के बीच स्थित है गुना। तो दोस्तों, इतना आपको गुना के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक औद्योगिक विकास केंद्र है? तो दोस्तों आपको बता दें ये चारों एक औद्योगिक विकास केंद्र हैं। पीलूखेड़ी यह राजगढ़ का विकास केंद्र है। मालनपुर यह भिंड का एक औद्योगिक विकास केंद्र है। मुनेरी यह मंडला में स्थित है और यह एक विकास केंद्र है। वहीं अगर पुरैना की बात करें तो यह पन्ना जिले में स्थित है और एक औद्योगिक विकास केंद्र है। दोस्तों आपको एक खास बात बता दें, madhya pradesh के जितने भी जिले हैं उनमें कम से कम एक औद्योगिक विकास केंद्र की स्थापना की गई है। निम्न में से किस निगम की स्थापना इंदौर में की गई है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है madhya pradesh वित्त निगम और madhya pradesh वस्त्र उद्योग निगम। इन दोनों निगमों की स्थापना इंदौर जिले में की गई है। वहीं अगर बात करें madhya pradesh लघु उद्योग निगम की और madhya pradesh, दोस्तों यहाँ पर एग्रो है, एग्रो ईगा नहीं एग्रो है, madhya pradesh agro industries corporation की स्थापना भोपाल में की गई है। तो दोस्तों इन दोनों के बारे में आपको याद रखना है। दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो आता है एग्जाम में उसके बारे में बता दें, क्योंकि madhya pradesh वस्त्र उद्योग निगम की स्थापना इंदौर में की गई है, तो वहीं madhya pradesh खादी ग्राम उद्योग बोर्ड की स्थापना भोपाल में की गई है और इसकी स्थापना 1960 में की गई थी। तो दोस्तों ये एक डिफरेंट क्वेश्चन है, आपको इन सभी के बारे में इतना याद रखना है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। तो कल का क्वेश्चन था madhya pradesh का सबसे छोटा अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन था इंदौर। इंदौर में सबसे छोटा अभ्यारण्य स्थित है जिसका नाम राला मंडल है और इसका क्षेत्रफल 2.49 वर्ग किलोमीटर है। दोस्तों अगर वहीं बात करें सबसे बड़े अभ्यारण्य की तो यह सागर जिले में स्थित है और इसका नाम है नौरादेही वन्य जीव अभ्यारण्य। दोस्तों अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो आज का क्वेश्चन है, हाल ही में madhya pradesh के किस तैराक ने ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है? दोस्तों इसका ऑप्शन आप हमें कमेंट बॉक्स में दें, हम आपके आंसर का जरूर इंतजार करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर madhya pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।